Hello learner, my name is Ruchi Gupta. Welcome to my channel Ruchi Ecoclasses. इस वीडियो में हम Mathematical Economics के बारे में पढ़ेंगे। इसमें हम उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन, इलास्टिसिटी और मार्केट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन करेंगे। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट पेज पे। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, for a firm with the following total cost and demand function. C का फंक्शन दिया है हमारा, टोटल कास्ट का फंक्शन दिया है और हमारा क्यू दिया है और पूछ रहा है the profit maximising level of output Q bar is. तो हमारा profit level max profit maximising level होता है M R equals to M C. ये हमारा प्रॉफिट मैक्सिमाइजिंग लेवल होता है। तो हम अब निकालेंगे, तो ये हमारा टी सी है, तो इससे हम निकालेंगे एम सी। तो एम सी जब हो जाएगा तो क्या होगा, del C by del Q. Del इसका फंक्शन का जो है कि <clears throat> derivation करेंगे विद रिस्पेक्ट टू क्यू, तो वन बाई थ्री हो जाएगा, थ्री क्यू का स्क्वायर क्यू थ्री, तो उसका हो जाएगा डेरिवेशन थ्री क्यू का square minus seven Q square, तो हो जाएगा सेवन बाहर आ जाएगा, seven into two and Q, तो हो जाएगा चौदह और प्लस एक सौ ग्यारह क्यू, तो वन वन वन, तो फंक्शन आ जाएगा, थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो Q square minus fourteen Q plus one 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 ये हो जाएगा। और ये हमारा है क्यू, तो अगर इसको हम टोटल रिवेन्यू बनाना है तो हमें इसे प्राइस से मल्टीप्लाई कर देंगे, प्राइस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा hundred P minus P square. और इसका जब हम निकालेंगे एम आर, इसका हम एम आर निकालेंगे del del T R upon del Q, तो हो जाएगा हमारा हंड्रेड माइनस टू पी। तो अब हमारा प्रॉफिट मैक्सिमाइजिंग लेवल होता है M R equals to M C, M R M R equals to M C हमारा लेवल होता है। तो हम लिखेंगे hundred minus two P, two P equals to Q square, no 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 ये हम यहाँ से P into Q करना है, तो ये हमारी वैल्यू जो होगी ये Q में आएगी, तो Q हम पी की वैल्यू निकालेंगे तो हंड्रेड माइनस क्यू हो जाएगा और इसको टोटल रेवेन्यू निकालने के लिए हम इसमें क्यू से मल्टीप्लाई करेंगे तो hundred Q minus two Q हो जाएगा। और इसका हम एम आर निकालेंगे, del T R equals to del by del Q, तो हो जाएगा हंड्रेड माइनस टू क्यू। तो अब हंड्रेड माइनस टू क्यू रखेंगे हम M R equals to M C में रखेंगे हंड्रेड माइनस टू क्यू जो हमारी एम आर की वैल्यू हो जाएगी hundred minus two Q equals to Q square minus fourteen Q plus one one one. तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं, हंड्रेड को ले जाएंगे राइट साइड और फोर माइनस टू क्यू को भी ले जाएंगे राइट साइड, तो जाएगा क्यू स्क्वायर माइनस इधर फोर्टी, तो ये प्लस टू हो जाएगा, तो इसको नहीं है तो माइनस ट्वेल्व क्यू हो जाएगा और ये हम हंड्रेड जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो mine plus eleven equals to zero, तो <clears throat> equals to zero. तो हम इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा Q square minus eleven Q minus Q plus eleven, तो Q minus eleven minus one Q minus eleven, तो क्यू इक्वल्स टू इलेवन हो जाएगा, Q equals to minus Q equals to one हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा आंसर में देख रहे हैं profit maximising level of output जो है वो वो हमारा है दिया इलेवन, ट्वेल्व, नाइन और टेन। तो हम आंसर यहाँ से कर देंगे इलेवन। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Given the consumer demand function D equals to fifty P minus zero point five Y one point eight. तो हम इसको देखते हैं, इसमें दिया D price demand, P price, Y income. तो प्राइस और इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, तो हम इसको सॉल्व करते हैं तो हो जाएगा fifty Y one point eight divided by P zero point five है। तो हम लिखते हैं तो वाई बाई पी, तो हम निकल निकालते हैं इनकम इलास्टिसिटी क्या होगा, तो del Y upon del Q upon del Y, Y by Q, और प्राइस का हो जाएगा del Q by del P into P by Q. तो क्यू क्यू से कैंसिल हो जाएगा, ये इससे कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा हमारा डेल पी बटे del Y into Y by P. तो ये यही वाली है इनकम और प्राइस, तो इसकी वैल्यू इसने पूछा है, तो हम यहाँ पे बता देंगे zero point five और वन पॉइंट एट। और ये हम देखेंगे पहले हमें पूछा क्या है, प्राइस और इनकम। तो पहले हमारा प्राइस है तो प्राइस जो है हमारा जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा और इनकम वन पॉइंट एट हो जाएगा। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Demand function, for demand function P दिया हुआ है, हमारा फंक्शन हमारा दिया है प्राइस का, और the price elasticity of demand at Q। तो हमें इलास्टिसिटी निकालना है। तो पहले हम इसका del P by del Q निकाल लेते हैं, क्योंकि इलास्टिसिटी का फंक्शन होता है del Q by del P। तो सिक्सटीन का हो जाएगा जीरो, माइनस क्यू का हो जाएगा माइनस वन और माइनस जीरो पॉइंट फाइव और फिर टू क्यू हो जाएगा इंटू टू क्यू हो जाएगा। तो क्यू की वैल्यू यहाँ पे दी हुई है फोर, उसी को हम पुट कर देंगे। तो माइनस वन माइनस ये two into zero point five multiply करेंगे तो वन आएगा, वन का फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा, तो माइनस फाइव हमारा आ गया। तो और हमारा क्यू दिया है फोर, तो हम प्राइस की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो क्यू फोर हो गया, तो क्यू का square sixteen, sixteen multiply zero point five हो गया एट हमारा, और फिर ये फोर, तो बारह, सोलह में से चार गया बारह, बारह में से आठ गया, तो पी की वैल्यू हो जाएगी चार। तो अब हम फार्मूले में रखते हैं del P by del Q की वैल्यू आई है माइनस फाइव और हमारा होता है del Q by del P, तो हो जाएगा वन बाई फाइव। तो हम रखते हैं और del Q by del five, तो माइनस वन बाई फाइव और पी बाई क्यू तो फोर बाई फोर, ये कैंसिल हो जाएगा वन। और याद रखिए फार्मूले में इलास्टिसिटी हमेशा निगेटिव होती है just because of marginal rate of substitution, diminishing marginal rate of substitution. तो ये हमारा हो जाएगा प्लस, तो वन बाई फाइव डिवाइड करेंगे जीरो पॉइंट टू, ये हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। An entrepreneur short run total cost is C equals to Q cube minus ten Q square plus seventeen Q plus sixteen. If P equals to five, the output at which profit is maximizing by the entrepreneur is. तो हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। यहाँ पे टोटल कॉस्ट फंक्शन दिया है, प्राइस दिया है, output at which profit is maximizing by the entrepreneur, यानी M R equals to M C पे हमें पॉइंट निकालना है। तो इस फंक्शन का हम एम सी निकालते हैं पहले, तो del C by del Q हो जाएगा तो three Q square minus ten into twenty Q plus seventeen. P equals to five दिया है तो हम इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे पी क्यू, तभी हमारा एम आर आए टी आर आएगा, और टी आर को आ, हम जो है विद रिस्पेक्ट टू क्यू करेंगे तो एम आर हो जाएगा हमारा फाइव। और ऐसे भी कर सकते हैं कि P equals to M R होता है तो यहाँ से सॉल्व कर लेंगे, तो M R equals to M C हम रख देंगे, तो three Q square minus twenty Q plus seventeen equals to five, तो ये इधर आ जाएगा three Q square minus twenty Q plus twelve equals to zero हो जाएगा हमारा। और फिर हम इसको सॉल्व करेंगे। अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा जो ये बना है ये हमारा इक्वेशन हो गया, तो हो गया थ्री क्यू स्क्वायर माइनस छत्तीस अट्ठारह दो माइनस अट्ठारह क्यू हो जाएगा, माइनस टू क्यू हो जाएगा, प्लस ट्वेंटी ट्वेल्व हो जाएगा जीरो। तो थ्री क्यू यहाँ से कॉमन लेंगे तो क्यू माइनस सिक्सटीन, ये तो आप लोग का हो पाता होगा क्योंकि हमें सिखाया गया था सिक्स सेवन में ही। माइनस टू यहाँ से कॉमन करेंगे तो क्यू माइनस सिक्स जीरो, तो हमारा फंक्शन आ जाएगा क्यू इक्वल्स टू सिक्स और एक आएगा Q equals to three by two. तो हमारा जो प्रॉफिट मैक्सिमाइजर होगा ये डिवाइडेड में तो होगा नहीं आउटपुट, तो ये क्यू इक्वल्स टू सिक्स हम लेते हैं, तो ये हमारा हो जाएगा answer Q equals to six answer. Next question चलते हैं। हाँ, total cost function of a producer is C equals to ten plus five Q plus two Q square. If price is fifteen what is marginal cost of the producer. तो एम सी हम निकालते हैं यहाँ से direct, M C equals to हो जाएगा del C by del Q, ten का हो जाएगा जीरो प्लस फाइव क्यू का हो जाएगा फाइव और टू क्यू का हो जाएगा फोर क्यू। ठीक, अब हमारा दिया है पी इक्वल्स टू फिफ्टीन, तो हम कर लेंगे पी क्यू फिफ्टीन क्यू हो जाएगा और एम आर निकालेंगे तो होता है del T R by del Q, तो हो जाएगा हमारा फिफ्टीन ही। तो अब ये पूछा है if price is fifteen what is marginal cost of the producer in equilibrium. तो M R equals to M C कर देते हैं तो fifteen P plus four Q, ठीक, तो आ जाएगा हमारा क्यू इक्वल्स टू, ये फाइव इधर जाएगा हो जाएगा टेन, टेन बाई फोर हो जाएगा, तो हो जाएगा हमारा five by two. Q equals to five by two हो जाएगा। तो इसकी वैल्यू हम, क्यू की वैल्यू हम एम सी में पुट करेंगे, तो five plus four into two, तो टू टू कैंसिल हो जाएगा, पाँच दूनी दस, ये हमारा हो जाएगा पंद्रह, आंसर हो जाएगा हमारा पंद्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the total cost function of a firm is a C का फंक्शन दिया है और मार्जिनल कास्ट पूछ रहा है at Q equals to ten, तो सेम प्रोसीजर है, तो हम डायरेक्ट करते हैं, एम सी निकालते हैं, एम सी निकालते हैं हम, थ्री क्यू का square by ten minus six Q plus fifty plus fifty, तो और फिर उसके बाद एम आर हमारा हो जाएगा, इसने दिया है मार्जिनल कास्ट एट क्यू, तो हम यहाँ पे निकालते हैं एम सी हो गया हमारा, तो एम सी का फंक्शन हो गया, तो इसमें हम क्यू इक्वल्स टू टेन रख देते हैं, तो थ्री क्यू का हो गया hundred, ten minus sixty plus fifty, ten to ten cancel हो जाएगा, तो ये हो जाएगा thirty minus sixty minus thirty plus fifty, तो हो जाएगा आंसर हमारा ट्वेंटी। तो ये फर्स्ट वन। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलिए। और हाँ, अगर आपकी कोई queries है तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको बता दूंगी। और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और इसका और वीडियो ज़्यादा लेंदी हो रहा था इसलिए मैंने इसे अभी बंद कर दिया, और नेक्स्ट वाले में भी हम मैथमेटिकल के ही क्वेश्चन करेंगे। Thank you so much.